प्रभातकबर.com विश्वास्वही रवतार नई नमस्कार मैं रिशिका आप देख रहे हैं प्रभातकबर बकरीद को लेकर राजनानी पटना में बकरों का बाजार बुलजार में रविवार को यानि दर्शुलाई को बकरीद है रमजान के इस पवित्र महीने की समाप्ती होने के दख़क सत्तर दिनों बाद ही इस पर्भ को मनाया थाका है बकरीद पर गुर्भानी के लिए बकरों का बाजार सच चुटा है मार्केट में एक से बढ़कर एक बकरे मौझूद है इन बकरों के कीमत लागों उपैपने बाजार में अन्य राजियों से भी लोग अपने बकरों को बेचने के लिए साथ लाए है बकरीद को लेकर ख्रीशी उत्पात बाजार समीती से लेकर राजा बाजार स्थित बकरी मंडी में सजा बकरी बाजार बुलजार हो गया है बक्री मंडी में बिहार समेत राजस्थान और उत्तर प्रदेश का बक्रा उपलब है रविवार को देश भर में बक्रीद का त्योहार मनाया जाने वाला है बक्रों की खरीद बिक्री भी जोड शोर से चल रही है कई तो ऐसे बक्रे भी हैं जिनकी कीमत एक लाग से उपर बताई जा रही है शुक्रवार से ही राजदानी पटना के कई इलाकों में लगे बक्री बाजार में काफी संख्या में हरीदार मूलभाव शुरू कर दिये हैं इस बार बक्रीद में पटना के बाजार में पंजाबी बीटर, तोतापुरी, अजमेरी, मालवा, सिरोही, ब्लैक बंगाल, जीरापुरी मालवा, बरबरी, जमुनापुरी समेत कई नसल के बक्रों की बिक्री हो रही है। बलिया के बक्री ब्यपारी यूनूस, पुरैशी अपने बक्रे जिसका नाम सल्मान है उसके साथ पहुचे हैं, जिसकी कीमत असी हजार बताई जा रही है। वहीं जग्दे पत्स्तित बक्री बाजार में अजमेरी बक्रा देढ़ लाक रुपे में बिक्कर अपने मालिक को माला माल कर दिया है। बक्रे के मालिक सलाओ दीन ने कहा कि दो साल में अजमेरी बक्रा का बजन 145 किलो हो गया है। वैसे ही आरा के असगर के बक्रे, शेरू और भवुआ के इकबाल के सल्लू बक्रे की विक्री 75,000 और 60,000 रुपय में हुई है। पटना के बक्रा बाजार में यूपी, राजस्तान, जहारखन, उत्तरप्रदेश, मध्यप्रदेश वो पंजाब से भी बक्रा को लाया गया है। इसके अलावा पटना में हाजिपुर, आरा, पुर्णिया, बेतिया, कटिहार, गया, भोजपुर, सारण, नालंदा, वैशाली, बेगु सराय, तिहारी, समस्तिपुर समेथ, कई और अन्ने जीलों से भी सैक्रूम की संख्या में बक्रे को लाया जा रहा है। दूसरी तरफ बक्री वेबसाइल फोड़े चिंतित भी दिख रहे हैं। बक्री मार्केट के जिया उल्ठ खान ने कहा कि इस साथ बक्रे की खरीदारी पर महंगाई की जबरदस्त मार है। बक्रे की कीमत ऊच कर खरीदार रोट रहे हैं। पहले स्थिती यह रहती थी कि बक्रीत की दस दिन पहले से ही खरीदारी शुरू हो जाती थी। इस बार मंडी में काफी कम खरीदार पहुंच रहे हैं। इसी तरह की तमाम खबरों के लिए जुड़े रहे हैं हमारे साथ और देखते रहें प्रभात कबर।